Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 15.2 से क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। The dimensions of a cuboid are 5 centimetre, 3 centimetre and 2 centimetre. कोई क्यूबॉइड है, उसकी डायमेंशंस दे रखी हैं 5, 3 और 2 यूनिट्स, ये सेंटीमीटर में है। Draw 3 different isometric sketches of this cuboid. इस क्यूबॉइड के तीन अलग अलग तरह के isometric sketches आपको बना के दिखाने हैं। तो क्यूबॉइड तो आपके पास एक ही है, उसकी तीन अलग अलग तरह की ड्राइंग्स आपको बना के दिखानी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जैसे कि ये तीन डायमेंशंस हैं, तीन को हम लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट मान के अलग अलग तरीके से प्रिज्यूम कर लेंगे। जैसे पहला जो मैं बनाऊंगा उसकी लेंथ मैं 2 मान लूंगा, ब्रेड्थ 5 मान लूंगा और हाइट 3 यूनिट मान लूंगा। फिर दूसरे के लिए मैं कुछ और मान लूंगा, तीसरे के लिए मैं कुछ और मान लूंगा। तो ड्राइंग्स मैंने रफली बना के रखी है, बस आपको जस्ट हाईलाइट करके उन्हें बताना है। तो पहली जो मैं ड्राइंग बना रहा हूं उसके लिए मैं लेंथ 2 यूनिट ले रहा हूं। तो यहां से मैं बनाना स्टार्ट करता हूं। तो ये डॉटेड पेपर है, इस पे मैं यहां से स्टार्ट कर रहा हूं। तो लेंथ मैं 2 यूनिट ले रहा हूं। ये सामने की हो गई है इसकी लेंथ। मैं अगर इसे सामने से देख रहा हूं तो ये लेंथ मुझे दिखाई देगी। इसकी ब्रेड्थ मैं ले रहा हूं 5 यूनिट्स। तो यहां से मेरे को 5 यूनिट्स चलना है। तो इधर से मैं ऐसे चलूंगा तो 1 यूनिट हो गया, फिर इस अगली डॉट तक 2 यूनिट, ये 3 यूनिट, ये 4 यूनिट और ये 5 यूनिट। तो अगर ये ज़मीन पे टिकी हुई है तो सामने से ये लेंथ हो गई है और साइड में ये इसकी चौड़ाई हो गई है ब्रेड्थ। अब इसकी जो हाइट बनेगी वो इस वर्टेक्स पे बनेगी। तो हाइट हो गई है इसकी 3 यूनिट्स। तो यहाँ से मैं ऊपर 3 यूनिट्स इसको ऊपर चढ़ा दूंगा, 1 2 और ये 3। तो लेंथ ब्रेड्थ हाइट मैंने इसकी बना ली है। अब ये जो तीनों हैं इनके पैरेलल पैरेलल लाइंस खींच के मैं इस क्यूबॉइड को पूरा कर लूंगा। तो पहले तो ये जो लेंथ मेरे को दिखाई दे रही है इसके पैरेलल मेरे को लाइन खींचनी है, तो यहां से पैरेलल खींचेगी 2 यूनिट्स। अब ये जो हाइट है इसके पैरेलल लाइन खींचेगी तो वो यहां पे ऐसे खींचेगी। अब ये जो ब्रेड्थ है, ब्रेड्थ के पैरेलल लाइन खींचेगी और वो 5 यूनिट के बराबर ही होगी। तो 1 2 3 4 और ये 5, और ये वर्टेक्स और ये वर्टेक्स को जब जोड़ देंगे तो ये इसकी पीछे की जो हाइट है ये पूरी हो जाएगी। अब इसी तरह से ये ऊपर का पार्ट है, ये इसका टॉप हो गया है क्यूबॉइड का, तो इसके पैरेलल लाइन खींचूंगा तो ये टॉप की ब्रेड्थ आ जाएगी और वो यहाँ से आएगी। 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, 4 यूनिट, 5 यूनिट। ये इसका पीछे का एज हो गया है, ये इसके पैरेलल होगी। तो इसके पैरेलल खींचने के लिए इतने ही इसी तरह के एंगल पे हम चलेंगे। इसमें ये बात आपको ध्यान रखनी है कि एंगल इसका ठीक होना चाहिए, ये बिल्कुल पैरेलल दिखनी चाहिए। तो ये क्यूबॉइड बन गई है। ये मैंने ऐसी क्यूबॉइड बनाई है जिसका लेंथ मैंने 2 लिया है, ब्रेड्थ 5 यूनिट और हाइट 3 यूनिट लिया है। तो ये एक टाइप की हो गई है।
अब दूसरा क्यूबॉइड बनाते हैं, उसमें लेंथ ब्रेड्थ हाइट थोड़ा चेंज कर लेंगे। मैं लेंथ तो ले लूंगा 3 यूनिट को, ब्रेड्थ ले लूंगा 2 यूनिट और हाइट ले लूंगा 5 यूनिट। अब यहाँ पे दूसरी बनाते हैं, तो लेंथ मेरे को 3 यूनिट लेनी है, तो यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ जहाँ पे मैं ये मैंने पॉइंट लगाया है, तो लेंथ 3 यूनिट लेनी है, तो बिल्कुल स्ट्रेट मैं 3 यूनिट चलूंगा, 1 और ये 2 और ये नेक्स्ट डॉट 3 यूनिट हो गया, तो लेंथ होगी 3 यूनिट। ब्रेड्थ मेरे को 2 यूनिट लेनी है, तो यहाँ से मैं इतने एंगल पे चल रहा हूँ, ये जो स्ट्रेट डॉट्स दिखाई देंगी मुझे 2 यूनिट के बराबर लेना है। 1 यूनिट हो गया और ये 2 यूनिट हो गया। मैंने ब्रेड्थ 2 बना ली है। हाइट मेरे को बनानी है, वो इस वर्टेक्स पे बनेगी, तो यहाँ से हाइट मेरे को 5 यूनिट ऊपर चढ़ानी है, तो 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, 4 यूनिट और 5 यूनिट। तो लेंथ बना ली, ब्रेड्थ बना ली, हाइट बना ली। अब इन तीनों के पैरेलल पैरेलल लाइंस खींच के मैं क्यूबॉइड तैयार कर लूंगा। तो पहले मैं इस हाइट के पैरेलल खींचूंगा, तो हाइट इस वर्टेक्स पे बनेगी 5 यूनिट, 1 2 3, ये 4 और ये 5। अब इस लेंथ के पैरेलल खींचूंगा तो इन दोनों वर्टिसेस से ये लाइन जुड़ जाएगी, 1 2 3। ये इसकी ब्रेड्थ है, ब्रेड्थ के पैरेलल मेरे को लाइन लेनी है और 2 यूनिट लेनी है, तो इस वर्टेक्स से 2 यूनिट, 1 और ये 2, ये पीछे का वर्टेक्स, ये नीचे का वर्टेक्स, इन्हें जोड़ देंगे तो ये साइड की हाइट आ जाएगी 3 4 5। अभी इसका टॉप में 2 एजेस बनानी बाकी है, तो एक तो एज बनेगी इस लेंथ के पैरेलल, वो यहां से हो जाएगी 1 2 और ये 3 यूनिट, और ये वाली एज होगी इसकी ब्रेड्थ के पैरेलल, यानी इस लाइन के पैरेलल, तो इस वर्टेक्स से इस वर्टेक्स तक जोड़ देंगे तो ये इसकी ऊपर की ब्रेड्थ हो गई है टॉप की। तो ये भी ऐसा ही क्यूबॉइड है जिसकी डायमेंशंस 5, 3 और 2 है, बस इसको जो ज़मीन पे टिकाया गया वो अलग तरीके से टिका दिया है, यानी इसके जो मैंने लेंथ और ब्रेड्थ है ना वो कुछ और बना दिए हैं, पिछली वाली के कुछ और थे। अब तीसरी भी बनानी है तो उसके लेंथ ब्रेड्थ हाइट में इन दोनों से थोड़ा डिफरेंट ले लूंगा। मैं लेंथ ले लेता हूँ 5 यूनिट्स और ब्रेड्थ में ले लेता हूँ 2 यूनिट्स और हाइट में 3 यूनिट्स ले लेता हूँ। तो मैं पहले लेंथ को तैयार करूंगा, यहां से मैं स्टार्ट कर रहा हूं, 5 यूनिट्स लेना है तो यहां से इस डॉट तक 1 यूनिट, नेक्स्ट डॉट तक 2 यूनिट, ऐसे ये 3 यूनिट, ये 4 यूनिट और ये 5 यूनिट। लेंथ मैंने बना ली। अब ब्रेड्थ बनानी है मेरे को, तो यहां से मैं इस तरह से चलूंगा और 2 यूनिट बनानी है तो यहां से यहां 1 और यहां से यहां ये 2 यूनिट होगी, ये ब्रेड्थ हो गई है। हाइट बनानी है, हाइट मेरी इस वर्टेक्स पे बनेगी और इस पे बनेगी और इस पे बनेगी, इसी से तो ऊपर को चढ़ेगा क्यूबॉइड, तो मैं कहीं पे भी बना लूंगा। हाइट 3 यूनिट बनानी है, मैं यहाँ, यहाँ से स्टार्ट कर लेता हूँ, एक यूनिट, दो यूनिट और ये तीन यूनिट। अब आपको आइडिया लग गया होगा कि ये लेंथ, ये ब्रेड्थ और ये हाइट, अब इन तीनों के पैरेलल पैरेलल लाइंस बना के इसको क्यूबॉइड को तैयार किया जाएगा। तो पहले मैं पैरेलल लाइन बना लेता हूं हाइट की। ये हाइट है ना, तो इसकी सामने इस वर्टेक्स पे भी हाइट ही होगी। तो ये तीन यूनिट मैंने ऊपर चढ़ा दी तो ये इसके पैरेलल हो गई। ये लेंथ है फाइव यूनिट्स, तो ऊपर की वर्टिस सिक्स से जब मैं इसे जोड़ दूंगा तो सामने का जो फ्रंट दिख रहा है ये इसकी लेंथ आ जाएगी। अब यहां से इस वर्टेक्स से हाइट होगी तीन यूनिट, तो एक यूनिट, दो यूनिट और ये तीन यूनिट, ये इसके पैरेलल हो गई है। ये वाली जो साइड है ये इसके पैरेलल होगी, इसे यहां से ऐसे जोड़ देंगे। तो ये सामने की साइड दिख रही है आप, ये सामने का फ्रंट देख दिख रहा है आपको, ये जो सामने का ये फेस है, ये साइड का फेस है और ये जो तीसरा आपको दिख रहा है ये टॉप का फेस है। अब टॉप का फेस तैयार करना है तो इस वर्टेक्स से इस लाइन के पैरेलल हमको लाइन खींचनी है, एक दो तीन चार पाँच यूनिट्स। और इस एज को कंप्लीट करने के लिए इसके वर्टेक्स, ये जो ये वाली जो एज है इसके पैरेलल लाइन खींचनी है। और ये तीन यूनिट है तो यहाँ से सॉरी ये दो यूनिट है, एक और ये दो, तो यहाँ भी ये दो ही आ रही है, एक और ये दो। तो इनके आपको तीन तीन फेस दिखाई दे रहे हैं। क्यूबॉइड के अंदर छह फेस होते हैं, लेकिन जब आप आइसोमेट्रिक फिगर बनाओगे तो सामने से आपको इसके तीन ही फेस दिखेंगे, फ्रंट का, एक साइड का और थोड़ा सा टॉप दिख जाएगा। बाकी के जो इसके तीन फेसेस हैं वो बैकग्राउंड में छिप जाते हैं। तो एक ही क्यूबॉइड है, मेजरमेंट्स वही है, अलग अलग तरह की ये तीन ड्राइंग्स मैंने बना दी हैं। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।